हाय फ्रेंड्स, हमारे पास कुछ ऐसे purse होते हैं जिन्हें हम निकालना नहीं चाहते क्योंकि वो हमें गिफ्ट में मिले होते हैं या तो हमने बहुत कॉस्टली ख़रीदे होते हैं। जी हाँ, ये वाला purse मैंने डी मार्ट से ख़रीदा था और ये मैंने वन थाउजेंड का ख़रीदा था, लेकिन मैंने एक ही बार इसे बारिश में यूज़ किया और फिर इसकी कंडीशन आप देख सकते हैं कि कितनी ख़राब हो गई। अब मैं इसे निकालना भी नहीं चाहती क्योंकि ये अंदर से बिल्कुल ही नया है, अंदर से बिल्कुल ही इसको मैंने एक ही बार यूज़ किया था। तो मैंने क्या किया कि इसकी जो भी ये सब निकल रहा था इसे मैंने पहले तो हैंडल से बिल्कुल साफ़ करके निकाल दिया। फिर मेरे पास इस तरह के जो पीसीस थे कपड़ों के वो मैंने रख के देखा कि मैं कहाँ इसमें से कौन सा कपड़ा इसमें मैच हो रहा है वो मैं इसमें लगा दूँ। मैंने ये ब्लैक कलर का जो नेट वाला मेरा फैब्रिक है इसे लिया है और सिंपल ही बस मैंने इसे बीच से इस तरह से हाफ किया और बीच में हाफ में रख कर यूँ गोल गोल लपेटती जा रही हूँ। इसमें मैंने नहीं कहीं पर कोई ग्लू का यूज़ किया है जिससे आप इसे बड़ी आसानी से जब चाहे तब निकाल भी सकते हैं। आप चाहे तो यहाँ अलग-अलग तरह के स्कार्फ को भी बांध सकते हैं और सिंपली जहाँ ये कंप्लीट हो रहा है वहाँ पर हमें इस तरह से नोट लगा देनी है और इसे कंप्लीट कर देना है। अब हमारा ये जो दूसरा पीसीस है उसको भी इसी तरह घुमाते घुमाते हमें इस तरफ ले आना है और इस तरह से हम इस purse के हैंडल्स तैयार कर लेंगे। क्योंकि ये purse की जो इसके साथ एक एक्स्ट्रा हैंडल भी आया है लॉन्ग मेरे पास, वो तो है ही, वो तो मैं लगा सकती हूँ, वो बेल्ट तो अच्छा ही है, लेकिन ये वाला जो हैंडल है वो पहले मैं सोचा कि इसे निकाल दूँ, लेकिन मैं इसे निकाल भी नहीं सकती क्योंकि ये इस तरह से इसमें लगाया हुआ है कि निकल भी नहीं सकता है। तो फिर मैंने कुछ इसका इस तरह से जुगाड़ किया है। तो आपके पास भी अगर इस तरह के कोई purse है और आपने भी कोई इसे इस तरह से सजाया है, कुछ उसका चेंज किया है, makeover किया है, तो मेरे साथ अपना आइडिया ज़रूर से कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिएगा कि आपने इसे किस तरह से तैयार किया है। इस तरह से मैंने अपने दोनों हैंडल को तैयार कर लिया है और ये कुछ इस तरह से लग रहे हैं। अब नीचे से मेरा purse की कंडीशन जो थी वो बहुत ही ख़राब हो गई थी और मैंने सोचा कि जो हैंडल में से निकला है उसी में से थोड़ा-थोड़ा सा मैं लेदर वहाँ नीचे लगा दूँ, और मैंने ऐसे करने गई तो मेरे purse की हालत और ज़्यादा ख़राब हो गई और मैंने इसे चिपकाया तो आप देख सकते हैं कितना भद्दा लग रहा है ये। और इसके बाद मैंने क्या किया कि गोटा पट्टी थी मेरे पास सिंपली, मैंने उसे लिया और ग्लू गन की मदद से यहाँ पर चिपकाया है। जी हाँ, क्योंकि कोई दूसरा ऑप्शन मुझे दिख नहीं रहा था। अगर आपको लगता है कि कोई दूसरा ऑप्शन है तो ज़रूर से मुझे कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिएगा। और इस तरह से मैंने यहाँ पर इसको लगा दिया और क्योंकि ये थोड़ा गोल्डन टच ऊपर भी था तो मुझे लगा ये मैचिंग में अच्छा लग रहा है। और यहाँ जो ज़्यादा बाहर से आप देख सकते हैं ख़राब था, वहाँ मैंने छोटा सा इस तरह का पीस लगाकर इस purse को कंप्लीट किया है। और देखिए इसका फाइनल लुक कुछ इस तरह से लगा और ये काफ़ी हद तक इसकी हालत जो थी वो सुधर गई है और आप कह सकते हैं कि आप इसे आसानी से अब हम कहीं पर भी इसका यूज़ कर सकते हैं। ये दूसरा purse जो है वो तो बहुत ही अच्छा है, ब्रांडेड कंपनी का है, लेकिन इसे तो यूज़ किए बिना ही मेरा जो है कपबोर्ड में ही इस तरह से इसकी हालत बेहाल हो गई है। आप देख सकते हैं अंदर से बिल्कुल नया है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसे कुछ लेस से डेकोरेट करूँ और इसे तैयार करूँ।
लेस को चिपकाने के लिए मैंने यहाँ पर फेविकॉल लिया है। मैंने इसका लोगो निकालने की कोशिश की लेकिन मेरे से नहीं निकला, तो फिर मैंने इसके ऊपर ही जो है वो इस तरह से इस पर फेविकॉल लगाकर इसे मैंने इस पर लगा दिया है अपनी लेस को, और कुछ इस तरह से मैंने लेसेस को इसके ऊपर लगा दिया है। अब लेसेस को मैंने थोड़ा-थोड़ा दोनों बाजू से ज़्यादा ज़्यादा ही रखा है, बाद में हम इसे कट कर लेंगे एक्स्ट्रा को। और जहाँ पर ये बटन आता है उतने भाग को छोड़कर मैंने सब जगह फेविकॉल लगाया है। और यहाँ पर थोड़ा पीस छोटा पड़ रहा था तो मैंने एक और पीस यहाँ पर लगा दिया है। और इस तरह से हमने इस पूरे पीस को कंप्लीट किया है। तो इस तरह से कंप्लीट करने के बाद मैंने देखा कि ऊपर की बाजू से ये कुछ इस तरह से लग रहा है, अभी भी ये इतना फिनिशिंग वाला तैयार हमारा नहीं हुआ है। और इसके कारण मैंने क्या किया कि यहाँ पर मेरे पास कुछ मोती की लेस थी और गोटा पट्टी की लेस थी, तो मैंने मो-, मोती की लेस जो थी वो यहाँ पर लगा दी है, तो जिससे इसका लुक बहुत अच्छा आ रहा है। तो वो मैंने ग्लूगन से ही इसे यहाँ पर चिपकाया है। मेरा मिशन आपको ईजीएस्ट वे में सिखाने के साथ साथ आपका सेल्फ कॉन्फिडेंट बढ़ाना भी है। मेरे मिशन में मुझे सक्सेस करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करना फ्री है। और कुछ ऐसे ही नए और जुगाड़ू आइडिया को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आप इस चीज़ के शौकीन हैं तो ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। और कुछ मैंने इस तरह से यहाँ पर इन चीज़ों को लगा के कंप्लीट किया है। और ये जो भाग था यहाँ पर मैंने ग्लू गन की मदद से ये एक्स्ट्रा भाग जो हमारा है इसे अंदर की बाजू दबाते हुए इसे लगा दिया है। और इस तरह से मैंने अपने purse को चारों बाजू से ये वाले भाग को ग्लू गन की मदद से चिपकाती जा रही हूँ। देखिए इससे बिल्कुल वेडिंग का हमारा बिल्कुल नई स्टाइल का purse तैयार हो जाएगा और कोई इसे बाहर से देख कर कह भी नहीं सकता है कि अपने पुराने purse का इसे इस तरह से makeover किया है। गिफ्ट में मिले हुए purse की हमारे लिए बहुत ही अहमियत होती है और ये गिफ्ट मिला हुआ purse है मेरे पास। तो यहाँ पर भी देखिए ये साइड में से कुछ ऐसा लग रहा था तो मैंने ग्लू गन की मदद से यहाँ पर भी जो है लेसेस को लगा दिया है। अब यहाँ पर जो इतना भाग बाकी था वहाँ मैंने कुछ टीकी मोती से इसे कंप्लीट किया है। अब हमें क्या करना है, जो हमने वो फेविकोल वाला लगा के लगाया था तब हमने जो भाग खुला छोड़ा था उतने भाग में जहाँ पर हमारा बटन था उतने भाग में कटर से हम इसे इस तरह से कट कर लेंगे तो हम बड़ी आसानी से हमारे बटन को यहाँ देखिए आपने मैंने यहाँ कट कर लिया है तो देखिए हमारा बटन दिखना शुरू हो गया। अब यहाँ पर हम इसे लॉक कर सकते हैं और देखिए हमारा purse कितना प्यारा लुक का तैयार हो गया है, बिल्कुल इजी वे में और बिल्कुल ही सुंदर, जिसे देखकर कोई नहीं बोल सकता है कि इस purse को आपने किस तरह से तैयार किया है और बिल्कुल ही इसका आपने makeover किया है। कैसा लगा ज़रूर से मुझे अपने कमेंट बॉक्स में अपने आइडिया शेयर कीजिएगा। इस तरह से चीज़ों का रीयूज़ करने से हमें पॉजिटिव एनर्जी आती है, कुछ नया करने का आनंद मिलता है और साथ ही हम एनवायरनमेंट को भी पोल्यूशन से सेव कर सकते हैं। और देखिए कितने प्यारे से मैंने अपने दो purse तैयार कर लिए हैं। मिलते हैं नए इंटरेस्टिंग आइडिया के साथ।